हेलो फ्रेंड्स, सम्रुद्धी महामाग एक सूपर कम्यूनिकेशन एक्स्प्रेस्वे हैं, जो महाराष्ट्रा में बन रहा है मुंबई से नाकपूर का डिस्टंस इस एक्स्प्रेस्वे से 8 गंटों में कम्प्लिट होगा जहाँ अभी उसी रूट के लिए 16 आउर से जाधा टाइम लगता है सम्रुद्धी महामाग, नाकपूर, वर्धा, अम्रावती, वाशिम, बुल्धाना, अउरांगाबाग, जालना, एहमदनगर, नाशिक और ठाने इन 10 डिस्ट्रिक्स से गुजरता है और आसपस के 14 डिस्ट्रिक्स को फीडर, रोड या फिर हाइवे से कनेट करता है इसका मतलब है समुरुदी एक्स्प्रेस वे 24 डिस्टिक्स को डारेक्ट्ली या इंडारेक्ट्ली करन करता है और इससे 392 विलेजेस कनेक्टेड रहेंगे वेलकम टू केपी कॉंस्ट्रो आज हम एक मेगा प्रोजेक्ट जिसका नाम है समुरुदी महामार्ग इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में डिटेल्स में जानेंगे समुरुदी महामार्ग का डिस्टंस 700 किलोमेटर है जो मुंबई के जे एन पिटी से नागपूर के नियान तक होगा इस महा प्रोजेक्ट के लिए 24,000 एकर से ज्यादा की लाइन लगने वाली है और प्रोजेक्ट की कॉस्ट एप्रोक्जिमेटली 46,000 करोड होगी एक्स्प्रेस्वे को MSRDC जो महाराष्ट्र स्टेट रोड डिवर्लप्मेंट कॉर्पोरेशन है वो मैनेज कर रहे है कॉन्ट्रेक्टर्स को अपॉइंट करने की प्रोसेजर अभी कम्टिट हो चुकी है एक्स्प्रेस्वे के लिए 17 कॉन्ट्रेक्टर्स शॉट्लिस किये गए थे जिन में से 13 कॉन्ट्रेक्टर्स क्वालिफाई हुए है उनके नाम है LNT, NCC, मेधा इंजिनेरिंग, एपकॉन, PNC इंफ्राटेक, सद्भाव इंजिनेरिंग, एपको, एरलाइंस इंफ्रस्ट्रक्चर, मोंटे कारलो, मेगा इंजिनेरिंग, गायत्री प्रोजेक्ट्स, दिलिब बिल्ड कॉन और BSCPL समुरुद्धी महामार्ग, पूरी तरह से Greenfield प्रोजेक्ट है, इसका मतलब इसका पूरा निर्मा नई जगह पर किया जा रहा है, कोई भी एक्जिस्टिंग रोड को रिडेलोप नहीं किया जा रहा है X-ray स्वेपर, फ्लाइट सर्फेस में 150 km पर आर और घाट एरियाज में 100 km पर आर की स्पीड लिमिट दी गई है, इसकी वरे से 700 km का डिस्टन सिर्फ 8 गंतों में कम्प्लीट होगा ये 8 लेंज का X-ray स्वेप होगा, जिसकी वीड़ 120 मिटर होगी और दोनों साइड के सेंटर में 22.5 मिटर की जगा छोड़ी गई है जिसकी वरे से अगर future में expansion करने की ज़रत पड़ी, तो नई land acquisition की ज़रत नहीं होगी और दोनों साइड में service road भी दिये गए है Expressway पर 5 tunnel, 24 interchanges, 50 flyers और 400 से ज़्यादा underpasses होगे, जो इस road को signal free बनाते है दोस्तों, construction के लिए maximum local material यूज किया जाएगा जहाँ जहाँ possible होगा, वहाँ flash और plastic का use किया जाएगा जगे जगे पर rain water harvesting भी की जाएगी, जिसकी वरे से water conservation possible होगा इस road की एक और खासियत यह है, कि इसमें entry और exit को manage किया जाएगा जो पूरी तरह से automated होगा और toll सिफ exit पर लिया जाएगा, जो आपके distance travel पर depend होगा एक्सप्रेश वेपर, accident manage करने के लिए जगे जगे CCTV लगाए जाएगे और हर 5 किलोमेटर के distance पर telephone बूत होगा इलेक्टिक कास, जो आजकल बहुत demand में हैं इसके लिए सम्रुदी महाम आगपर, जगे जगे पर electric charge station लगाए जाएगे और gas pipeline, electricity line और OFC lines के लिए provision भी की जाएगी natural disaster, emergency और war-like situation के वक्त expressway को temporary runway जैसे treat किया जाएगा इसकी बड़े से, aeroplane की landing expressway पर की जा सकती है expressway पर 20 से ज़्यादा क्रिशी सम्रुदी के इंदर बनाए जाएगे जिससे किसानों को बहुत ज़्यादा फायदय होंगे सम्रुदी expressway के line acquisition almost complete हो चुकी है और construction भी start हुआ है ये project 2020 के end तक complete होने की आशा है दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेर जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब पेजूपेज को लाइक और वेबसेट को ज़रूर विजिट करें टैंक यू प्रूपपेजरखेज आपको लगी होगी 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 है